So welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आपका सब्जेक्ट economics है यानी कि arthshastra आपका सब्जेक्ट है और बीए के आप थर्ड सेमेस्टर में हैं तो आपको बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं, चूँकि मैं ऐसे दस महत्वपूर्ण topics ढूंढ करके आपके लिए लाया हूं जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मतलब कि इन टॉपिक को अगर आप तैयार कर लेंगे तो आपको और कुछ टॉपिक तैयार करने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। यानी इन topics को अगर आपने तैयार कर लिया तो परीक्षा की जो टेंशन आपके दिमाग में चल रही है कि economics की परीक्षा है, हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो बिल्कुल आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, बीए के थर्ड सेमेस्टर में आप हैं और आपका सब्जेक्ट economics है तो आपको पढ़ना पड़ेगा history of economic thought, यानी आर्थिक विचारों का इतिहास आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, आर्थिक विचारों के इतिहास में कौन कौन से ऐसे टॉपिक है जहां से परीक्षा में पिछले दो तीन वर्षों में प्रश्न पूछे गए हैं, उन्हीं टॉपिक को यहाँ पर एक प्रकार से बताने का प्रयास मैं करूंगा। आप इन टॉपिक को एक प्रकार से बहुत ही बारीकी के साथ आप इसको चाहे नोट डाउन कर लीजिएगा और चाहे इन टॉपिक को एक प्रकार से आप तैयार कर लीजिएगा। आपने सीरीज वगैरह ले, ले ली है, अगर नहीं ली है तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, अगर ले ली है तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, और बाकी मैं एक प्रकार से आपके लिए एक व्यवस्था किया हूँ तो आप परेशान मत होइएगा। मैं और भी इन टॉपिक के कुछ चीज़ें आपको प्रोवाइड करवाने का प्रयास करूँगा। साथ ही साथ model paper, Mahasangram revision class, important topics के माध्यम से आपको एक प्रकार से इन टॉपिक पर वीडियो बनाने का प्रयास भी रहेगा मेरा। और साथ ही साथ आपको पीडीएफ नोट्स की व्यवस्था आपके लिए कर दी गई है सभी सब्जेक्ट के लिए, अभी मैं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूं। चले तो पहला अब ये टॉप टेन topics हैं जो कि सभी सब्जेक्ट के प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। अगर आपका और कोई सब्जेक्ट बचा हुआ है, जैसे हिंदी का टॉप टेन टॉपिक मैं करवा चुका हूँ, साथ ही साथ मैंने शायद सोशियोलॉजी का भी करवा दिया है, ठीक है, जियोग्राफी का भी मैंने करवा दिया है, क्लियर। अब आपका ये economics का हो रहा है, ऐसे ही और जो आपके सब्जेक्ट बच रहे हैं सभी सब्जेक्ट के मैं करवा दूंगा। ठीक है, टॉप टेन topics जो होंगे इंपॉर्टेंट। चले अगला, मतलब पहला टॉपिक आपका क्या है, वाणिकवाद और प्रकृतिवाद। वाणिकवाद और प्रकृतिवाद एक ऐसा टॉपिक है जिस टॉपिक को मैंने ऑलरेडी कवर कर रखा है। इस टॉपिक की वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, ठीक है, और इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो वाणिकवाद क्या है और प्रकृतिवाद क्या है। वाणिकवाद बेसिकली जो होता है केवल व्यापार पर फोकस करता है, ये सोने और चांदी पर फोकस करता है, जबकि प्रकृतिवाद कृषि पर फोकस करता है। दोनों में क्या डिफरेंस है, दोनों की क्या क्या विशेषताएं हैं, क्या क्वालिटीज़ हैं, सब कुछ मैंने डिस्कस की हुई है। तो पहला टॉपिक आपको वाणिकवाद और प्रकृतिवाद को समझ लेना है, जान लेना है। दूसरा टॉपिक आपको क्या पढ़ना है भैया, गांधी जी, मोहनदास करमचंद गांधी और एम एन राय, इन दोनों के आर्थिक विचारों के बारे में आपको पढ़ लेना है। दोनों के विचारों में समानताएं तो आपको कम मिलेंगी, लेकिन हाँ इन दोनों के अलग अलग विचारों को आपको पढ़ना है। ठीक है, गांधी जी के आर्थिक विचार आप पढ़ लीजिएगा और एम एन राय के आर्थिक विचारों के बारे में आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से परीक्षा में प्रश्न लघु उत्तरीय में, अति लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय में कई बार पूछे गए हैं। ऑब्जेक्टिव में तो पूछे ही जाते हैं। तो अगर आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव हो रही तो भी आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
ऑब्जेक्टिव की भी तैयारी मैं करवाता हूं, ऑब्जेक्टिव के लिए मॉडल पेपर भी दिया हूं और लिखित के लिए भी दिया हूं, mahasangram वीडियो भी दिया हूं, और भी मॉडल पेपर और mahasangram वीडियो आएंगे और उन्हीं के माध्यम से आपका संपूर्ण सिलेबस जो है, जैसे एक मॉडल पेपर जो मैं बनाता हूँ सभी सिलेबस से बनने वाले इंपॉर्टेंट प्रश्नों को रख करके बनाता हूँ, ताकि आपको जब चार पाँच मॉडल पेपर मैं दे दूँ तो आपका उसी में सब कुछ कवर हो जाए, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन ना लें। वाणिकवाद और प्रकृतिवाद टॉपिक आप पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा गांधी और एम एन राय के आर्थिक विचारों को पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ जेबी से, जेबी से एक प्रकार से से इनका नाम है, जेबी से पूरा नाम है। जेबी से का बाजार को लेकर के इन्होंने बड़ा नियम दिया, बाजार को लेकर के इन्होंने सिद्धांत दिया है बाजार का नियम। तो जेबी से का बाजार का नियम बड़ा फेमस नियम है, ठीक है। तो इनके जेबी से के बाजार के नियम के बारे में एक दिन मैं विस्तार से चर्चा भी करने वाला हूं और बाकी आप एक प्रकार से इस टॉपिक को तैयार भी कर लीजिएगा। तो जेबी से का बाजार का नियम आप पढ़ लीजिएगा, ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, परीक्षा में हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट आने वाला है, ध्यान रखेंगे। मतलब ये सारे दसों टॉपिक आपको इंपॉर्टेंट ही मैं लिखा हुआ हूँ, बाकी इसके अलावा आपको एक प्रकार से एक आध दो क्वेश्चन जो मिलेंगे तो उनका कोई मतलब नहीं रहेगा। बाकी आप इन्हीं टॉपिक को अगर कवर कर लेंगे तो आपका तैयारी बढ़िया हो जाएगी, ठीक है। देखिए अगला टॉपिक आपका है डेविड रिकार्डो का लगान सिद्धांत। आप डेविड रिकार्डो का लगान सिद्धांत और जेबीसी का बाजार सिद्धांत, ये दोनों सिद्धांत आप तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, परीक्षा में हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट आते हैं। तो क्या तैयार करेंगे, डेविड रिकार्डो जो कि बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं, जेबीसी भी बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं, इन दोनों ने जो सिद्धांत दिया, खासकर डेविड रिकार्डो का लगान सिद्धांत बड़ा फेमस है तो इसको पढ़ लीजिएगा, और जेबीसी का बाजार का नियम बड़ा फेमस है तो इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इस तरीके से आप ये टॉपिक तैयार कर लेंगे तो आपका बड़ा बेहतर तरीके से तैयारी हो जाएगी, ठीक है। बहुत ही बारीकी के साथ चीज़ों को मैं समझाने का प्रयास करता हूँ मॉडल पेपर और mahasangram revision class के माध्यम से। ऑब्जेक्टिव और लिखित दोनों का एक प्रकार से चीज़ें अवेलेबल हैं। तो अगर आपको पीडीएफ नोट्स प्राप्त करने हैं, ठीक है, पीडीएफ नोट्स आपको जो भी टॉपिक यूट्यूब पर वीडियोस हो चुकी है उनके पीडीएफ नोट्स और साथ ही साथ कुछ आपके और अलग से पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे जो अलग अलग topics के आपके होंगे, तो वो पीडीएफ नोट्स अगर प्राप्त करना है आपको तो आप एस एम एस करना पड़ेगा। केवल economics का ही नहीं, सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ नोट्स के लिए आपको एक ग्रुप बना दिया गया है और ग्रुप में काफ़ी बच्चे जुड़ चुके हैं, कोर्स प्रोवाइड जो हो रहा था उसी में, और उसी में एक प्रकार से आपके लिए व्यवस्था कर दी गई है। इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ पर आपको एस एम एस करना है और आपको ग्रुप से ज्वाइन हो जाना है। क्या करना है आपको, आपको करना पड़ेगा अपना नाम एस एम एस करना पड़ेगा, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम और आपका क्या क्या सब्जेक्ट है, अपने सब्जेक्ट नेम भी एक प्रकार से आप लिख दीजिएगा, ठीक है। नाम, यूनिवर्सिटी का नाम और सब्जेक्ट नेम अगर आप लिखेंगे, फिर इसके बाद में आपके पास क्या किया जाएगा, एक, एक स्कैनर सेंड किया जाएगा, उसी पर आपको मात्र हंड्रेड रुपीज़ सेंड कर देने होंगे। उसका स्क्रीनशॉट हमारे पास आपको सेंड कर देना है। अगर आप नहीं चलाते कुछ भी तो आप किसी दूसरे से या किसी दुकान से जा करके या किसी लोकवाणी केंद्र या जनसेवा केंद्र पर जा करके भी आप ये जो है करवा सकते हैं पेमेंट, ठीक है। और इसके बाद में आपको क्या कर दिया, ग्रुप से जोड़ दिया जाएगा। ग्रुप में आपको क्या मिलेगा, सभी सब्जेक्ट का आपको पीडीएफ मिलेगा, ठीक है, सभी विषय का आपको पीडीएफ मिलेगा, ठीक है। पीडीएफ में क्या क्या होगा, पीडीएफ में जैसे पीडीएफ किस किस का मिलेगा, देखिए कुछ पीडीएफ आपको जो मिलेगा इंपॉर्टेंट topics के पीडीएफ आपको मिलेंगे, I am P topics के पीडीएफ आपको मिलते रहेंगे। इसके साथ ही साथ आपको मॉडल पेपर के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, ठीक है। मॉडल पेपर के पीडीएफ नोट्स आपको रिवीजन क्लास की जो मैं करवाता हूँ, रिवीजन क्लास के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे। रिवीजन क्लास के साथ साथ आपको एक प्रकार से मैराथन क्लास के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, ठीक है, मैराथन क्लास के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे। साथ ही साथ आपको क्वेश्चन पेपर के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, क्वेश्चन पेपर आपको दिया जाएगा, ठीक है। और जो भी दो हज़ार पच्चीस का क्वेश्चन पेपर होगा, दो हज़ार पच्चीस का, उसको एक प्रकार से साल में भी करवाने का प्रयास किया जाएगा पूरा, ठीक है। इसके अलावा दो हज़ार चौबीस का जो क्वेश्चन पेपर है उसको भी आपको दिया जाएगा, ताकि एक प्रकार से आप देखेंगे किस तरीके के पेपर आते हैं। तो ऐसे में केवल एक सब्जेक्ट नहीं, सभी सब्जेक्ट, तीन मेजर सब्जेक्ट आपके हो गए, ठीक है, तीन मेजर सब्जेक्ट, एक माइनर सब्जेक्ट हो गया आपका, ठीक है, एक माइनर सब्जेक्ट हो गया, और एक आपका को करिकुलर सब्जेक्ट हो गया, जिसमें आपको क्या पढ़ना है, को करिकुलर में क्या पढ़ना है आपको, को करिकुलर में पढ़ना है भैया क्या, को करिकुलर में human values and environmental studies पढ़ना है, मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन। तो वो एक प्रकार से ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन वहाँ पूछे जाते हैं, हंड्रेड एम सी क्यूज पूछे जाते हैं, ठीक है। हंड्रेड एम सी क्यूज जो पूछे जाते हैं उन सभी का पीडीएफ नोट्स आपको इसी मात्र हंड्रेड रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। यानी केवल और केवल सौ रुपये में आपको सारी topics, मतलब कि सारे एक प्रकार से जो सब्जेक्ट हैं सभी की तैयारी एक प्रकार से करवाई जाएगी। और वहाँ पर जो वीडियोज़ होंगी आप यूट्यूब पर उसको देख पाएंगे, और साथ ही साथ उन सभी के जो पीडीएफ नोट्स होंगे और यूट्यूब के अलावा कुछ और जो एक प्रकार से चीज़ें होंगी वो सब आपको ग्रुप में मिलती रहेंगी। यानी ग्रुप में आपको बहुत ही फायदा होने वाला है। तो आप जुड़ जाएंगे इक्यानवे इकसठ तिरानवे साठ बासठ, आप डायरेक्टली हमसे जुड़ पाएंगे। और आने वाले समय में जब फोर्थ सेमेस्टर के लिए कोई कोर्स या कोई व्यवस्था की जाएगी तो आपके पहले इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, आप जब ग्रुप से जुड़े रहेंगे। तो अपना नाम, यूनिवर्सिटी का नाम और सब्जेक्ट नेम फटाफट से लिख करके आप सेंड कर दीजिएगा, और आपके लिए एक प्रकार से बड़ी व्यवस्था कर दी गई। तो आप सभी लोग बिल्कुल घबराएं नहीं, आसानी से जुड़ जाइएगा इक्यानवे इकसठ तिरानवे साठ बासठ पर मात्र और मात्र हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है। सारी चीज़ आपके लिए व्यवस्था कर दी गई है। एक सब्जेक्ट नहीं, सभी सब्जेक्ट, जैसे political history, geography, ancient history, ठीक है, economics, एजुकेशन, ठीक है, आपका और भी जो सब्जेक्ट है हिंदी वगैरह हो गया, सभी का एक प्रकार से पीडीएफ नोट्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो बिल्कुल टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चले <clears throat> अगला टॉपिक आपको क्या पढ़ना है भैया economics में, कीन्स का रोजगार सिद्धांत। ओ my God, बहुत सिद्धांत, बहुत फेमस सिद्धांत, कीन्स का रोजगार सिद्धांत, जे बी सी का बाजार नियम और डेविड रिकार्डो का लगान सिद्धांत। ये तीन सिद्धांत ऐसे हैं जहां से परीक्षा में किसी भी विश्वविद्यालय कोई भी ऐसा बचा नहीं जहां पर ये पूछे ना गए हों प्रश्न। तो आप इन तीनों को पढ़ लीजिएगा और प्रयास मेरा रहेगा कि इन, इन सिद्धांतों को मैं आपको बताने का भी प्रयास करूंगा, ठीक है। इसके अलावा यह टॉपिक आपको पीडीएफ नोट्स के माध्यम से प्रोवाइड करवाने का प्रयास करूंगा, ठीक है, आने वाले समय में, तो परेशान नहीं होना है। माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत, ये भी सिद्धांत बड़ा फेमस है। माल्थस महोदय जो थे, माल्थस महोदय ने जनसंख्या का सिद्धांत दिया, कहा कि जो उत्पादन के साधन है वो तो गणितीय श्रेणी में आगे बढ़ते हैं, यानी कि वो एक प्रकार से तो सीधे श्रेणी में बढ़ते हैं, समानांतर श्रेणी में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। लेकिन जो एक प्रकार से जनसंख्या का विस्फोट हो रहा है वो गुणोत्तर श्रेणी में हो रहा है, यानी कि जनसंख्या से उत्पादन, इसे उत्पादन के साधन एक दो तीन चार पाँच छः इस तरीके से बढ़ते हैं, ठीक है, जबकि यानी समान अंतर, एक एक का अंतर है। जबकि जो एक प्रकार जनसंख्या बढ़ती है वो इसे आज एक जनसंख्या है, काल दो, फिर चार, फिर आठ, फिर सोलह, फिर बत्तीस, फिर चौंसठ, इस तरीके गुणोत्तर चलिए एक दूसरे एक दुन्ना दो, दो दुन्ना चार, दो चार दुन्नी आठ, आठ दुन्नी सोलह, दुन्ना बत्तीस, इस तरीके चलता है, ठीक है। तो इस यानी कि गुणोत्तर श्रेणी में चलती है। तो जनसंख्या का जो सिद्धांत है माल्थस का, जनसंख्या थ्योरी, ये सब एक प्रकार से मॉडल पेपर mahasangram video में छोटे छोटे प्रश्नों के माध्यम से मैंने सभी टॉपिक को कवर करने का प्रयास भी ऑलरेडी किया हुआ है। मॉडल पेपर अगर आप देखेंगे तो क्लियर होगा। बाकी मैं और भी चीज़ें करवाऊंगा, तो इन टॉपिक को ध्यान में रख करके चीज़ें अब करवाऊंगा, ठीक है। चले, इन टॉपिक को ढूंढने में बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, ये बात आप ध्यान रखेंगे, ऐसे नहीं टॉपिक आपके समक्ष ला दिए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और डॉक्टर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के आर्थिक विचार आप पढ़ लीजिएगा। देखिए, अगर आप डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय पढ़ रहे हैं तो आप तो इनको इनके आर्थिक विचारों को तो हंड्रेड परसेंट पढ़ लेना है। अगर आप डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आगरा विश्वविद्यालय, बिहार विश्वविद्यालय पढ़ रहे हैं तो आप इसको पढ़ लेंगे, मतलब कि इनके बारे में पढ़ लीजिएगा विस्तार से। इसके साथ ही साथ अगर आप दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय पढ़ रहे हैं तो आप दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विचारों को खूब पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही जो एक महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाले महात्मा गांधी जी के आर्थिक विचारों को खूब पढ़ लीजिएगा दबा करके। ऐसे ही जो जो एक प्रकार से व्यक्तियों के नाम पर अगर हैं कोई चीज़ें हैं तो आप उनके बारे में विस्तार से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इसके अलावा कार्ल मार्क्स और जे एस मिल के आर्थिक विचारों को पढ़ लीजिएगा। कार्ल मार्क्स का जो वर्ग संघर्ष का विचारधारा है, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत है, खास करके अतिरिक्त मूल्य उन्होंने किसको कहा? कार्ल मार्क्स ने। कार्ल मार्क्स का अतिरिक्त मूल्य जानते हैं क्या है? अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत उन्होंने कहा, जैसे कि मान लेते हैं कि एक पूंजीपति है और एक श्रमिक वर्ग है, ठीक है। अब पूंजीपति क्या करता है, बिना मेहनत किए क्या करता है, वो पैसा कमा लेता है। कैसे कमाता है कि मान लेते हैं उसने एक फैक्ट्री स्थापित करी, उस फैक्ट्री में एक मजदूर काम कर रहा है। अब उस मजदूर ने एक प्रकार से कोई वस्तु बनाई और मिल मालिक ने मान लेते सौ रुपये लगाए उसमें, उस वस्तु को बनने में सौ रुपये लगे, जिसमें से पचास रुपया जो है वो मजदूरी मजदूरी दे दिया मजदूर को, ठीक है, और पचास रुपये जो रॉ मटेरियल लगा उसको लगा, ठीक है। पचास रुपये में सारा खर्चा और पचास रुपये या पचहत्तर रुपये का सारा खर्चा लगा और पच्चीस रुपये मजदूरी दे दिया। अब इसके बाद में वह वस्तु सौ रुपये में बन करके तैयार हुई, तो ये क्या होगा, उत्पादन लागत हो गया। लेकिन जब वह वस्तु मार्केट में जाती है बिकने के लिए, तो वह वस्तु जो सौ रुपये में उसकी उत्पादन लागत से बनी है, वही वस्तु एक प्रकार से बिकती कितने में, डेढ़ सौ रुपये में। अब डेढ़ सौ रुपये में जब वस्तु बिक रही है तो पचास रुपया कौन पा रहा है इसमें, पचास रुपये की प्रॉफिट किसको हो रही है, कंपनी के मालिक को हो रही है, श्रमिक को नहीं। जबकि बनाया किसने, श्रमिक ने बनाया। यानी इन्होंने उसी पचास रुपये को अतिरिक्त मूल्य कहा, किसने, आ, ये कार्ल मार्क्स ने, ठीक है। कार्ल मार्क्स ने क्या कहा, इन्होंने कहा एक प्रकार से वही जो पचास रुपये अतिरिक्त मूल्य है, यानी कि एक पूंजीपति बिना कुछ किए एक प्रकार से बिना कुछ किए एक प्रकार से वो क्या करता है, पचास रुपए की गड्डी पा जाता है। और श्रमिक दिन रात एक प्रकार से मेहनत करता है तब भी मात्र पच्चीस रुपये ही पाता है। अतिरिक्त मूल्य एक प्रकार से वैसे तो किसान मतलब कि मजदूर को मिलना चाहिए, यानी कि कार्ल मार्क्स बेसिकली एक प्रकार से ये वर्ग संघर्ष की विचारधारा में ही आर्थिक विचारों को एक प्रकार से अपने समेट देते हैं, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की बात भी करते हैं, ठीक है। तो कार्ल मार्क्स और J B J S Mill J S Mill John Stuart Mill, James Mill के पुत्र थे।
जॉन स्टुअर्ट मिल उपयोगितावाद या उपभोक्ता मतलब उपयोगितावाद के बड़े फेमस हैं। जर्मी बेंथम और जे एस मिल, इन दोनों का विचार बड़ा फेमस रहा है, ठीक है। तो जे एस मिल के आर्थिक विचारों के बारे में आप पढ़ लीजिएगा और कार्ल मार्क्स के आर्थिक विचारों के बारे में पढ़ लीजिएगा, बहुत ही फेमस विचार हैं इन सभी के और प्रश्न परीक्षा में आते हैं। अगला टॉपिक आपका है प्रोफेसर अमर्त्य सेन और पंडित दीनदयाल उपाध्याय, इन दोनों के आर्थिक विचारों के बारे में पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है बिल्कुल। अमर्त्य सेन जी और पंडित दीनदयाल उपाध्याय के आर्थिक विचारों के बारे में आप टॉपिक तैयार कर लीजिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए इन सभी टॉपिक को आप नोट डाउन कर लीजिएगा अपनी कॉपी वगैरह में, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेकर के स्क्रीनशॉट ले लीजिए सभी टॉपिक का आप और इसको लिख लीजिएगा, ताकि इन्हीं टॉपिक को आपको तैयार करना है, क्योंकि इसका पी डी एफ आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। पी डी एफ इसका मतलब कि समझ रहे ना, यानी कि ये वाला जो लेक्चर होगा इसका पी डी एफ आपके पास नहीं भेजा जाएगा, क्योंकि ये पी डी एफ डिलीट कर दिया जाता है, ठीक है। और मैं सेव कर सकता हूँ, लेकिन इसमें तीन चार चीज़ों की इस पी डी एफ इकट्ठे बनाता हूँ तो इस वजह से दिक्कत हो जाएगी। बाकी देखिए आर्थिक विचारों के इतिहास में एडम स्मिथ के योगदान। आर्थिक विचारों के इतिहास में एडम स्मिथ के योगदान। एडम स्मिथ कौन है? एडम स्मिथ जो है ये अर्थशास्त्र के जनक हैं। एडम स्मिथ बहुत बड़े विद्वान हैं अर्थशास्त्र के। उन्होंने अर्थशास्त्र के विचारों के इतिहास में एक प्रकार से क्या योगदान दिया, आर्थिक विचारों के इतिहास में क्या योगदान दिया या अर्थशास्त्र को बढ़ने में क्या योगदान दिया एडम स्मिथ जी ने, तो इन सभी के विचारों के बारे में आपको पढ़ लेना है। तो ये टॉपिक आप सभी लोग तैयार कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही बेहतर है। ऐसे ही टॉपिक को लेकर के मैं लगातार आपके लिए आता रहूँगा हर एक सब्जेक्ट का, और इन टॉपिक से रिलेटेड जो वीडियोज़ वगैरह होंगी वो मॉडल पेपर के माध्यम से, mahasangram revision class के माध्यम से, महामैराथन क्लास के माध्यम से कवर करवाने का प्रयास किया जाएगा। तो परेशान होने की बिल्कुल आपको ज़रूरत नहीं है। आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव हो रही चाहे लिखित हो रही है, ठीक है, सभी टाइप के लिए मैं व्यवस्थित करूँगा। ऑब्जेक्टिव का और लिखित का दोनों का ऑलरेडी कुछ मॉडल पेपर कुछ कंटेंट उपलब्ध है, आप उनको पढ़िए। बाकी आने वाले समय में जल्दी जल्दी मैं चीज़ों को प्रोवाइड करवाऊंगा। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। ऐसे ही अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।